हरियाणा में विधानसभा चुनावों को लेकर सियासी हलचल बढ़ने लगी है। प्रदेश भर में यात्राओं, पदयात्राओं और सम्मेलनों का दौर जारी है। इसके साथ ही टिकट्स पर मंथन भी शुरू हो गया है। रविवार को सोनीपत जिले की गन्नौर विधानसभा क्षेत्र में बीजेपी के नए कार्यालय का उद्घाटन करने पहुंचे प्रदेश अध्यक्ष मोहनलाल Badoli ने बता दिया कि आगामी चुनाव में पार्टी यहां से किसे अपना कैंडिडेट बनाने जा रही है।
आज गुरु पूर्णिमा का दिन, जो हमारे ये देश ऋषि मुनियों का देश, साधु संतों का देश, ऐसा शुभ दिन, और उस शुभ दिन पर आप सब आशीर्वाद देने के लिए भाई देवेंद्र काद्यान को यहाँ पहुंचे हैं। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ। और जिस भाव के साथ, जिस चाव के साथ आप सबने इस लोकसभा चुनाव में भी भारतीय जनता पार्टी को जिताने का, भारतीय जनता पार्टी के लिए काम करने का, जो दिन रात 48 डिग्री टेम्परेचर में भी काम करते हुए, जो भरपूर सहयोग करते हुए गन्नौर से भारतीय जनता पार्टी को जिताने का काम किया, आप सबको बहुत बहुत बधाई, शुभकामनाएं। आप सबका धन्यवाद भी करता हूं। जिस प्रकार से यहाँ हमारे जिलाध्यक्ष जसवीर जी ने कहा कि एक मजबूत नेतृत्व गन्नौर विधानसभा को भाई देवेंद्र के रूप में आपको करने का मौका मिलेगा। बहुत अच्छा शुभ अवसर।
वहीं मौके पर देवेंद्र कादियान ने कहा कि गत लोकसभा चुनाव में न केवल पूरा शहर बल्कि पूरे विधानसभा क्षेत्र से बीजेपी को बढ़त मिली। 2 माह बाद होने जा रहे विधानसभा चुनाव में भी जीत दर्ज करेंगे।
देखिए, जिस आज जो कार्यालय का उद्घाटन हुआ है माननीय प्रदेश अध्यक्ष जी के द्वारा, ये कार्यालय बीजेपी पार्टी को शहर में और मजबूत करेगा। पीछे जो लोकसभा के चुनाव हुए, हमारे शहर ने एक तरफा बीजेपी को मतदान किया और यहाँ से न केवल गन्नौर से, मैं समझता हूँ पूरी विधानसभा से हमने अपने प्रत्याशी को विजयी करके भेजा। और आगामी जो चुनाव आ रहे हैं उसको देखते हुए कैसे भारतीय जनता पार्टी मजबूत हो, ये जितने भी आपके सामने चेहरे, आपके जो मूर्तियां हमारे आपके सामने हैं, ये इन्होंने पीछे भी चुनाव में अपने प्रत्याशी को यहाँ से भारी मतों से एक तरफा मैं कहूँगा गन्नौर शहर से जिता के भेजा था। और आज सभी व्यापारी भाई, दुकानदार भाई, रेहड़ी वाले सभी आज इस कार्यक्रम में शामिल हुए थे। और मुझे उम्मीद है अगले 2 महीने बाद जो चुनाव आने वाला है उस चुनाव में पिछले चुनाव में भी कोई कसर मसर रही होगी उसको पूरा करेंगे और यहाँ से भारतीय जनता पार्टी को जिता के भेजेंगे।
बता दें कि गन्नौर विधानसभा सीट से बीजेपी के टिकट पर 2019 में NirmalChaudhary ने जीत हासिल की थी। लोकसभा चुनाव के दौरान उन पर बीजेपी प्रत्याशी मोहनलाल बड़ौली के खिलाफ भीतरघात करने का आरोप लगा था। बताया जा रहा है कि वो कांग्रेस के संपर्क में हैं। यही वजह है कि बीजेपी इस बार यहां से नए प्रत्याशी को मैदान में उतारने जा रही है। गन्नौर से कपिल शांडिल्य, punjab kesari टीवी।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।